जय हिंद दोस्तों। तो दोस्तों आज का ये जो हमारा लेक्चर है वो हमारी फंडामेंटल राइट की ट्रिक के ऊपर है। तो यहाँ पर जो हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं ना, आपको पता ही है बारह से लेकर के पैंतीस जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल हैं इसके अंदर में, और ये जो फंडामेंटल राइट्स है ये हमारे पार्ट थर्ड के अंदर में आते हैं। तो आपको पता होगा ये फंडामेंटल राइट्स हमने USA से बोरो करे थे। स्टार्टिंग में ये सात फंडामेंटल राइट्स से, बाद में ये छः हो गए थे। तो हमने इनको ऐसे कैटेगराइज कर रखा है जैसे आर्टिकल चौदह से अट्ठारह, आर्टिकल उन्नीस से बाईस, आर्टिकल तेईस से चौबीस, आर्टिकल पच्चीस से अट्ठाईस, आर्टिकल उनतीस से तीस और आर्टिकल बत्तीस। तो यहाँ पर क्या है, ये हमारा राइट टू इक्वालिटी के बारे में आर्टिकल बताता है, ये हमको फ्रीडम के बारे में आर्टिकल बताता है, और ये जो हमको रिलीजन के यानी कि एक्सप्लॉयटेशन के बारे में रोकता है, ह्यूमन ट्रैफिकिंग वगैरह के बारे में बताता है, और ये हमको फ्रीडम ऑफ रिलीजन के बारे में ये बताता है। और यहाँ पर क्या है कि ये हमारे जो है माइनॉरिटीज़ के बारे में बताता है। और ये जो आर्टिकल थर्टी टू है हमको कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी यानी कि ये क्या है कि हमारी रिट पिटीशन के बारे में हमको बताता है। तो यहाँ पर क्या है कि हमने ये जो हमारे बारह से पैंतीस फंडामेंटल राइट्स है हमने इनको छः पार्ट्स में ऐसे डिवाइड कर रखा है। तो यहाँ पर क्या है कि ये हमारे बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं हमारे प्रीलिम्स और मेंस के लिए, यानी कि जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन है ना एक तरीके से ही हमारे सेफ गार्ड करते हैं। और आप याद रखना जब भी इनका वॉयलेशन होता है तो हम क्या है कि डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं आर्टिकल थर्टी टू का यूज़ करके। अब यहाँ पर क्या है कि अगर कोई फंडामेंटल वॉयलेट होता है तब तो यहाँ पर क्या है कि हम कह सकते हैं जो फंडामेंटल राइट्स है ये हमारे एनफोर्सिएबल है। और यहाँ पर क्या है कि आर्टिकल दो सौ छब्बीस का यानी कि हम हाई कोर्ट को हाई कोर्ट के पास में जा सकते हैं आर्टिकल दो सौ छब्बीस का यूज़ करके अगर कोई फंडामेंटल राइट्स वॉयलेट होता है तो। तो देखो यहाँ पर जो हमारी ट्रिक है ना वो ये है, पड़े यूटी साम्स बोलिए टे पमटी ले। तो यहाँ पर क्या है कि आप ऐसे याद कर लेना, पड़े यूनियन टेरिटरी, पड़े यूटी साम्स बोलिए टे, ये एक तरीके से टे हो गया हमारा तेईस चौबीस आर्टिकल, पमटी ले। तो यहाँ पर क्या है कि हमारा आर्टिकल पच्चीस से अट्ठाईस ये वाला हो गया पमटी ले, और ये क्या है कि माइनॉरिटीज़ का हो गया ये उनतीस से लेकर के तीस तक। तो देखो दोस्तों यहाँ पर पड़े यूटी साम्स बोलिए टे। तो यहाँ पर जो पहला पी आता है ना ये क्या है कि हमको आर्टिकल फोर्टीन के बारे में बताता है। तो हमारे जो आर्टिकल की ट्रिक है वो आर्टिकल फोर्टीन से स्टार्ट होती है। तो यहाँ पर जो हमारा आर्टिकल ट्वेल्व है तो यहाँ पर क्या है कि जैसे बारह से स्टार्ट होता है तो ये हमको स्टेट की डेफिनेशन देता है, और एक तरीके से जो आर्टिकल थर्टीन है वो हमको लॉ के बारे में बताता है। तो यहाँ पर क्या है कि आज हम बस खाली ट्रिक देखेंगे, डीप में नहीं जाएंगे। तो हमारा ये जो ट्रिक है ना वो आर्टिकल फोर्टीन से स्टार्ट होती है। तो यहाँ पर आपने देखा होगा आर्टिकल फोर्टीन कहता है equality before law and equal protection of law, यानी कि वो प्रोटेक्शन के बारे में बात करता है। अब आर्टिकल फिफ्टीन जो है वो हमको डिस्क्रिमिनेशन के बारे में बोलता है कि भैया इंडिया के अंदर में कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। हमारा यहाँ पर क्या है कि जैसे रिलीजन, रेस, कास्ट, सेक्स और प्लेस ऑफ बर्थ के नाम पर। अब यहाँ पर क्या है कि जो हमारी आर्टिकल 16 है वो बोलते हैं, यानी कि वो एम्प्लॉयमेंट के बारे में यहाँ पर हमको बताता है। कह रहा है कि हम क्या है कि इंडिया में एम्प्लॉयमेंट देंगे और एम्प्लॉयमेंट क्या है कि उसमें भी कोई डिस्क्रिमिनेशन वगैरह नहीं होगा, यानी कि पब्लिक एम्प्लॉयमेंट को ये बताता है। अब आर्टिकल 17 क्या है कि हमारी ट्रिक है इसकी यूटी, तो यहाँ पर ये जो यूटी है ना, तो यू से हो गया अनटचेबिलिटी। आर्टिकल 18 हमको बताता है टाइटल के बारे में, जैसे यहाँ पर एबोलिशन कर दिया गया है इंडिया के अंदर में टाइटल, जैसे कि आ, कोई मिलिट्री टाइटल हो गया, एकेडमिक्स टाइटल हो गया, तो एक तरीके से क्या है कि जो कोई भी टाइटल हमको मिलेगा इंडिया के अंदर में, तो नो सिटीजन ऑफ इंडिया भैया shall accept any title from any foreign state, यानी कि कोई भी अगर फॉरेन से टाइटल मिलता है तो हम यहाँ पर उसको यूज़ नहीं करेंगे। अब हमारा जो आर्टिकल 19 है, तो यहाँ पर क्या है कि देखो दोस्तों ये जो साम्स बोलिए टे है ना, यानी कि साम्स बोलिए, तो यहाँ पर क्या है कि आपने आर्टिकल 19 के अंदर में देखा होगा, आर्टिकल 19 क्या है हमको दो पार्ट में देखने को मिलता है, 19 क्लोज 1 और 19 क्लोज 2। तो 19 क्लोज 1 में क्या है कि हमको freedom of speech and expression वगैरह ये देता है, यानी कि हमको आज़ादी है बोलने की, इधर उधर जाने की इंडिया के अंदर में। लेकिन यहाँ पर आर्टिकल टू टू जो 19 क्लोज टू है ये हम पर रिस्ट्रिक्शन से लगाता है, जैसे यहाँ पर ये बताता है कि पब्लिक ऑर्डर हो गया, हेल्थ हो गया, मोरालिटी हो गया। तो अब 19 क्लॉज 1 यानी कि इसके अंदर में हमको छः आर्टिकल देखने को मिलता है, जैसे A B C D E और जी। तो हमारा जो आर्टिकल है ना वो जैसे साम्स बोली है तो इसकी ट्रिक है एस से हो गई हमारी freedom of speech and expression, यानी कि हम कुछ भी बोल सकते हैं। लेकिन यहाँ पर क्या है कि हम कुछ भी तो बोल सकते हैं, लेकिन इंडिया की जैसे सॉवरेनिटी हो गई, पब्लिक ऑर्डर हो गया, हेल्थ हो गई, मॉरलिटी हो गई, अगर हम यहाँ पर कुछ बोलेंगे तो हमारे FUNDAMENTAL RIGHTS छीने जा सकते हैं। अब यहाँ पर ए आता है, यहाँ पर क्या है कि सपोज करो जैसे हमने कुछ बोला, अब यहाँ पर हम बोल भी सकते हैं, हम क्या है कि हम कहीं पर खड़े भी हो सकते हैं शांति से, यानी कि पीसफुल तरीके से, ऐसा नहीं है कि हम कहीं बंदूक लेकर के खड़े हैं इस तरीके से, हम ऐसे नहीं कर सकते। अब नाइनटीन क्लोज सी यानी कि ये हमारे ट्रिक आती है, दो बार ए है तो यहाँ पर रखना, पहले हम खड़े होंगे यानी कि हम असेंबल हो सकते हैं। सपोज करो चार पांच लोग एक साथ खड़े हो गए, अब इन्होंने सोचा कि चल भैया हम एक यूनियन बना लेते हैं, यानी कि एसोसिएशन बना लेते हैं, तो पहले एसोसी वो असेंबल होगा, उसके बाद में एसोसिएशन आएगा। यहाँ पर असेंबल यानी कि जब लोग चार पांच लोग इकट्ठा आते हैं तभी तो एक तरीके से एनजीओ या फिर ग्रुप यूनियन वगैरह बनती है, तो ऐसे याद रखना ये हो गई हमारी एसोसिएशन। अब एम एम से क्या होता है, सपोज करो ये हमारी एनजीओ वगैरह बन गई, अब यहाँ पर क्या कि हम इसको लेकर के क्या है कि मूव कर सकते हैं इंडिया के पार्ट में, यानी कि हमको राइट देता है कि हम इंडिया का किसी भी कोने के अंदर में क्या है कि मूव हो सकते हैं, सेटल वगैरह हो सकते हैं। अब यहाँ पर ऐसे यानी कि जब इंडिया के हम इधर यानी कि सपोज करो ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ में जब कहीं भी जा सकते हैं, हमको ये आज़ादी है, तो हमको कहता है कि भैया हम नाइनटीन क्लॉज वन क्लॉज ही कहता है कि हम इंडिया के अंदर में कहीं पर भी सेटल हो सकते हैं, यानी कि हम रह भी सकते हैं। अब यहाँ पर हमारा जो आर्टिकल एफ है वो यहाँ पर क्या है कि वो हटा दिया गया था अमेंडमेंट करके, तो यहाँ पर एफ ना होकर के जी है, तो एक तरीके से क्या है कि बी, यानी कि जब हम यहाँ पर कहीं पर घूम भी सकते हैं, इंडिया में कहीं पर रह भी सकते हैं, तो हमको ये कहता है कि भैया हम व्यापार भी कर सकते हैं, यानी कि बिजनेस भी कर सकते हैं। तो नाइनटीन क्लॉज वन क्लॉज जी हमको कहता है। अब आर्टिकल ट्वेंटी यानी कि जो हमारा था ना ये साम्स बोलिए, तो ये वाला जो ओ है, तो एक तरीके से क्या है कि ये हमको ऑफेंस से बचाता है, यानी कि अगर कोई भी कन्वेक्शन ऑफ ऑफेंस होता है ये हमको उससे बचाता है।
तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि हमने ये जो साम्स बोली है हमने गैप इस वजह से लिया है ताकि पढ़ने में थोड़ी आसानी रहे। तो यहाँ पर क्या है कि हमारे आर्टिकल ट्वेंटी तक खत्म हो गए। तो अब यहाँ पर क्या है कि जो ओलिए वर्ड है, अब यहाँ पर हम देखेंगे तो यहाँ पर क्या है कि जैसे हमारा ये ट्वेंटी वाला क्या हमको ये ऑफेंस से बता बचाता है ये हमको, जैसे ये अगर कोई भी ऑफेंस वगैरह होगा इससे रिलेटेड, यानी कि कि अगर हम कोई लॉ को वायलेशन करते हैं तो यहाँ पर क्या है कि हमको उसके लिए सजा देगा, यानी कि जो भी ऑफेंस वगैरह उसके बारे में बताता है। अब आर्टिकल 21 आता है तो यहाँ पर हमारी ट्रिक है कि साम्स बोलिए है, तो ए आपने देखा होगा आर्टिकल 21 हमको राइट टू लाइफ के बारे में बताता है। अब यहाँ पर 21 ए में क्या है कि हमारा ई है, तो यहाँ पर क्या ये एजुकेशन के बारे में बताता है, आपने देखा होगा इसमें। अब यहाँ पर आर्टिकल ट्वेंटी क्या है कि अरेस्ट एंड डिटेंशन के बारे में बताता है, यानी कि जैसे हमको दो डिटेंशन देखने को मिलता है, एक होता है प्यूनिटिव डिटेंशन और एक होता है प्रिवेंटिव डिटेंशन, यानी कि ये हमको अरेस्ट एंड डिटेंशन के बारे में बताता है ट्वेंटी टू वाला। अब यहाँ पर आता है ट्रैफिकिंग और एम्प्लॉयमेंट को लेकर के, यानी कि आर्टिकल ट्वेंटी थ्री और हमारे आर्टिकल ट्वेंटी फोर। तो यहाँ पर क्या है कि ये जो हमारी ट्रिक है ना ये अलग से ही सेपरेट है। जैसे टी फोर यहाँ पर ट्रैफिकिंग के बारे में बताता है कि यहाँ पर क्या है कि जैसे हम बच्चों का एक तरीके से क्या है कि उनसे फोर्स लेबर नहीं करवा सकते, उनको बैगर नहीं बनवा सकते, और यहाँ पर क्या है कि उनकी ट्रैफिकिंग नहीं कर सकते, किसी और देश से व्यापार नहीं कर सकते, इस तरीके से। अब आर्टिकल ट्वेंटी फोर यानी कि ई कहता है कि हम जो बच्चे चौदह साल की उम्र के हैं यानी कि उससे नीचे हैं, तो यहाँ पर है कि हम उनको फैक्ट्री में नौकरी वगैरह नहीं दे सकते, माइनिंग वगैरह में काम नहीं करवा सकते। अब यहाँ पर आता है हमारा आर्टिकल पच्चीस से लेकर के एट, यानी कि पमटी, ये क्या है कि हमारे आपने देखे होंगे right to freedom of religion के बारे में हमको ये बताता है। तो यहाँ पर रिलीजन से रिलेटेड है। तो यहाँ पर पहले आता है हमारी ट्रिक पमटी, तो पी से कहता है कि हम क्या है कि कोई भी धर्म को प्रोफेस कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं और प्रोपागेट कर सकते हैं, यानी कि उसको फैला सकते हैं। अब उसी धर्म के अंदर में छब्बीस में क्या कहता है कि एम, यानी कि हम उस धर्म को मैनेज भी कर सकते हैं, उस धर्म के ऊपर टैक्स भी लगा सकते हैं टी से, और आई से क्या है कि हम इंस्ट्रक्शंस यानी कि कोई भी रिलीजियस इंस्ट्रक्शन वगैरह अगर हमको मिलती है अटेंड करने के लिए कोई सर्टेन एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में, तो यहाँ पर हमको अधिकार है, मतलब एक तरीके से देता है कि हम उसको अटेंड कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते। अब यहाँ पर आर्टिकल 29 और 30 यहाँ पे क्या है कि ये ले तो एक तरीके से क्या है कि ये माइनॉरिटी के राइट है, यानी कि माइनॉरिटीज़ को दिए जाते हैं ये राइट। तो यहाँ पर क्या है कि जो आर्टिकल ट्वेंटी है ना, एक तरीके से ये जो इंटरेस्ट है माइनॉरिटीज़ को उनको प्रोटेक्ट करता है। जैसे कि अगर इंडिया के अंदर में क्या है कि जैसे हमको डिस्टिंक्ट यानी कि अलग अलग लैंग्वेज देखने को मिलती है, उनको कल्चर देखने को मिलता है, तो यहाँ पर इन माइनॉरिटी को राइट देता है कि भैया आप इन राइट को जो है कंजर्व कर सकते हो। ऐसे ही क्या है कि अब इनको ये जो आर्टिकल थर्टी है यहाँ पर ये कहता है, ये माइनॉरिटीज़ को राइट देता है कि आप इस्टेब्लिश भी कर सकते हो और भैया एडमिनिस्टर भी कर सकते हो अपना एजुकेशनल इंस्टीट्यूट। तो यहाँ पर ये माइनॉरिटीज़ के लिए। अब यहाँ पर आपने देखा होगा आर्टिकल थर्टी वन, तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि स्टार्टिंग में ना हमारे टोटल सात FUNDAMENTAL RIGHTS होते थे, उसको क्या है कि ये सात वाला ये जो इकतीस है राइट टू प्रॉपर्टी, यहाँ पर क्या है कि आर्टिकल इकतीस के अंदर में आता था, तो इसको क्या है कि इसको फोर्टी फोर अमेंडमेंट करके नाइनटीन सेवेंटी एट में हटा दिया और इस आर्टिकल को जो है आर्टिकल तीन ए के तहत रख दिया। और यहाँ पर क्या है कि पहले ही हमारा फंडामेंटल राइट यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल राइट हुआ करता था, इसके बाद में ये क्या है, बस लीगल राइट बना दिया गया। अब यहाँ पर क्या है कि हमारी ये ट्रिक हो जाती है खत्म, पढ़े यूटी साम्स बोलिए टे। तो यहाँ पर क्या है कि अब देखो आर्टिकल 32 क्या है कि कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी के बारे में बताता है, यानी कि अगर हमारा आर्टिकल यानी कि फंडामेंटल राइट वॉयलेट हो रहा है तो हम क्या है कि रिट पिटीशन का यूज़ कर सकते हैं और यहाँ पर क्या है कि डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट के अंदर में अपने फंडामेंटल राइट को एनफोर्स करवा सकते हैं। आर्टिकल 33 हमको बताता है कि पार्लियामेंट जो है भैया मॉडिफाई कर सकता है इन फंडामेंटल राइट्स को। आर्टिकल 34 कहता है कि ये हमारे फंडामेंटल राइट्स क्या है, रिस्ट्रिक्ट हो सकते हैं, यानी कि इन पर पाबंदियां लग सकती है जब मार्शल लॉ लगा हो इंडिया के अंदर में कहीं पर भी। अब यहाँ पर कहता है आर्टिकल 35 की भैया पार्लियामेंट ही खाली अमेंड कर सकते हैं फंडामेंटल राइट्स को, ना कि स्टेट को। सो दोस्तों ये थी हमारी ट्रिक, पढ़े यूटी साम्स बोलिए पमटी ले फंडामेंटल राइट्स की। अगली वीडियो में मैं आपको लेकर के आऊँगा फंडामेंटल ड्यूटी की। So thank you guys.